सब्सक्राइब कीजिए HASHTAG HINDI यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकॉन को ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
अक्षय बनाएंगे किसानों पर फिल्म मनोज कुमार की राह पर चल रहे अक्षय कुमार। अक्षय कुमार bollywood के एकमात्र ऐसे अभिनेता है जो समाज में पहले संवेदनशील मुद्दों पर फिल्म बनाने के लिए जाने जाते हैं। अब वहां 70 के दशक के मशहूर अभिनेता मनोज कुमार की राह पर चलते हुए किसानों और गांव पर फिल्म बनाने जा रहे हैं। अक्षय ने बताया कि मैं समस्या को सुनने से ज्यादा उसे सुलझाने में यकीन करता हूं, तो इसीलिए किसानों के सामने आ रही समस्याओं को दूर करने के लिए मैं एक फिल्म बनाने की सोच रहा हूं और इस फिल्म का टाइटल होगा lakhpati kisan. वही अभिनेता अक्षय कुमार फिल्म rustam में पहनी अपनी यूनिफार्म को चैरिटी के लिए नीलाम कर रहे हैं। इसको लेकर बहस शुरू हो गई है। उनकी पत्नी twinkle khanna को इसके लिए धमकियां भी मिल रही है। अब इस पर अक्षय खुद सामने आए हैं और उन्होंने कहा कि हम कुछ भी गलत नहीं कर रहे हैं, हम एक अच्छे काम के लिए नीलामी कर रहे हैं। अक्षय ने आगे कहा कि अगर किसी को बुरा लगे तो कोई बात नहीं, वह उसके लिए कुछ नहीं कर सकते। फिल्म rustam की वर्दी नीलामी को लेकर उठे विवाद में नेवी के रिटायर्ड अफसरों ने अक्षय कुमार का समर्थन किया है। उनका कहना है कि अक्षय की इस पहल से कई घरों में खुशियां आएगी और लोगों के बीच हम संदेश पहुंचेगा। कमांडो एसपीएस सोडी ने कहा, फिल्म rustam के कॉस्ट्यूम की नीलामी का अक्षय कुमार का फैसला हम सभी के लिए गर्व की बात है। ये एक कॉस्ट्यूम है, मगर इससे कई घरों में खुशियां आएगी। दोस्तों, इस पर अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।